Hello everyone, Welcome to Physiomedian और आज हम Hip Joint Biomechanics की सिरीज में देखेंगे कि Function of Hip Joint क्या होता है यहाँ पे दो Function है Hip Joint का पहला है Weight Wearing और दूसरा है कि Hip Joint में कौन-कौन से Motion होते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे Weight Wearing hip joint transmit the weight of head, arm and trunk hip joint जो होता है वहाँ से arm, head और trunk का पूरा का पूरा weight होता है वो हमारे hip joint के होते हुए ground में जाता है यह हमारे hip joint का पहला function है कि वो क्या करता है weight wearing में help कराता है जो दूसरा है वो क्या है कि hip joint में हमारे दो motion होते है hip joint में हमारे दो motion होते है जिसमें पहला हम क्या देखेंगे कि pelvis जो है हमारा pelvis means जो हमारी hip bone है pelvic bone है वो हमारी fix रहेगी और जो हमारा femur है वो क्या करेगा move करेगा मतलब कि यह open kinematic chain open chain movement होगा open chain movement हो होते हैं जिसमें कि हमारा pair हमारा जो foot है ground से attach नहीं रहता है और जो सारी कीसारी जो lig key moments होती है है और हमारे hip joint की movements होती है वह सारी कीसारी open chain में आती है मतलब कि pelvis हमारा fix रहेगा लेकिन femur tbio foot हमारे fix नहीं रहेगी यह femur tbio val foot सारी कीसारी most करेगी तो वह सारे के सारे किस्य में आगा हमारे open chain movements में आप जो हमारा pelvis है जो हमारा hip joint है उसमें जो pelvis में acetabulum cavity है वो concave shape की होगी और जो femur का head रहता है वो convex shape करेगा तो यहाँ पर क्या है जो concave shape है जो acetabulum cavity है वो fix है concave fix और convex move और जो हमारे femur bone का head है वो move करेगा और femur कैसा है femur का head convex है तो concave fix रहेगी और convex move करेगा अब हमारे hip joint में कौन-कौन से motion होते हैं तो सबसे पहला आता है flexion और extension हम bone की मदद से देखेंगी कि कैसे flexion और extension हमारे hip joint में होता है तो यह हमारी pelvic bone है और यह हमारी femur bone है pelvic bone में जो हमारे यह outer surface है उसमें acetabulum cavity है और inner surface जो की underside रहेगा अब यहां पर हमारा head articulate करता है अब यहां पर क्या moment होगा हमारे जो femur है वो कैसा है वो ground से ground में attach नहीं है तो वो move करेगा वो जब सीधा flexion this moment is the flexion of the hip है अब जब flexion of hip होगा यह extension होगा तो किस plane में होगा sagital plane में होगा और x-axis में होगा हमने बताया था अगर आपने यह axis or plane की वीडियो नहीं देखें तो मैं link में बिल दोंगा तो सबसे पहले आप उसी देखेंगा क्योंकि जब तक आपको axis और plane नहीं समझ में आएगा कि वो किस motion में कौन सी plane और कौन सी axis होती है तब तक यह आपको नहीं समझ में आएगा तो सबसे पहले मैं चाहूंगा कि आप वो जाकर की वीडियो देखेंगा अब यहां पर flexion extension की बात हो रही तो यहां पर कौन सा plane है सजाइटल plane है और axis कौन सी है x-axis है हमेशा ही हम जानते है कि जो axis होगी वो plane की क्या होगी perpendicular motion के perpendicular होगी तो यह है flexion और extension जिसमें की flexion यह movement है और extension में हमारा जो femur है वो पीछी की और जाएगा दूसरा moment हमारा कौन सा है abduction और adduction abduction और adduction में क्या होगा हमारा जो head है उसका inferior glide होगा और this moment is called the abduction और this moment is called adduction तो यह किस plane में हो रहा है यह frontal plane में हो रहा है और z-axis हो रही ठीक है यह जो motion हो रहा है यह इस frontal plane के parallel और axis कौन सी हो रही z-axis हमने देखा था z-axis को a-p-axis और p-axis भी कहते हैं जो कि आगे से पास होती है और पीछे सी तो जो यह z-axis pass हो रही है इसमें यह perpendicular है इस plane के तीसरा हमारा है internal rotation और external rotation internal rotation में जो आपकी femur है वो inferior side पे move करेगी internal rotate करेगी ठीक है यह internally rotate करेगी जिसको हम internal rotation करेंगे और जब वो बाहर की और rotate करेगी तो इससे हम external rotation करेंगे body की जितने भी rotation moment होते हैं सारे के सारे transfers plane में होते हैं और उसमें कौन से axis होती है y axis जो की perpendicular लगती है तो यह अपने 6 के 6 motion हो गया flexion extension abduction reduction internal और external rotation और यह सारे के सारे ही motion हमारे open chain movement में आ रहे हैं है जिसमें की हमारी जो pelvis है वो fix है और move कौन कर रही है femur move कर रही है तो अब हम दूसरे movement की बात करेंगे जिसमें की femur हमारा fix रहेगा और हमारी pelvis move करेगी means जो convex जो convex है जो concave है वो move करेगी और जो convex है वो fix रहेगे यहां पर convex हमारा head है और concave हमारी stepulum cavity है तो मतलब कि यहां पर femur आपकी fix रहेगी और pelvic bone और hip bone आपकी move करेगी और यह सारा का सारे जो motion होता है वो किसमें होता है यह हमारे किसमें होता है close chain movement क्या होता है यह close chain movement होता है इसमें जो हमारा leg और foot है वो ground से attached रहेगा बागी हमारी क्या move करेगी केबल pelvic bone move करेगी अब यहां पर हम देखेंगे कि सबसे पहला movement कौन सा हम रहा है anterior pelvic tilt और posterior pelvic tilt हमारी femur fix है और यह हो रहा है हमारा anterior pelvic tilt है अगर आप देखोंगे ऐसे तो ज्यादा अच्छी समझ में रहेगा यह हमारा anterior pelvic tilt है और यह हमारा posterior pelvic tilt है जब हम long standing काफी देर के लिए खड़े रहते हैं तब हम अपना weight पूरा ऐसे डाल के खड़े हो जाते हैं पूरे आपने ट्रंक पे तब यहां पर यह movement हमें देखने को मिलता है जिसमें कि हमारा और यह क्या है anterior pelvic tilt और यह posterior pelvic क्या है और यह दोनों ही motion हमारे sagittal plane और x-axis में हो रहे हैं दूसरा हमारा forward rotation और backward rotation forward rotation जब pelvic आगे क्यों रहे से forward rotate करें और backward rotation जब हमारे पीछे क्यों पेल्विक रोटेट करें और यह rotation के moment ही सारे हमारे transfer plane और y-axis में हो रहे है पिर इसके बाद आता है lateral pelvic tilt और lateral shift lateral pelvic tilt को हम hip height भी कहते है ना lateral pelvic tilt और lateral shift इसमें क्या हो रहा है यह जो motion हो रहा है यह hip का यह lateral pelvic tilt है और यह lateral shift है बहुत ही minute सा यह moment होगा lateral pelvic tilt और lateral shift है ना तो इसमें यह किस plane में हो रहा है यह frontal plane में हो रहा है और z-axis में हो रहा है I hope कि आपको function of hip joint हमारे biomechanics series का यह video अच्छे से समझ में आया होगा अगर फिर भी कोई doubt रहता है तो आप comment section पर comment कर सकते है Thank you